नेक्स्ट दिया हुआ है राहूल का मल्लीका से क्या सम्बंध है दोस्तो प्रस्ण में पुछा जा रहा है राहूल का मल्लीका से क्या रिष्टा है कथन में क्या दिया हुआ है दोस्तो कथन वान में दिया हुआ है राहूल का बहन नहा है दोस्तों क्या हम क्यबड कोथन वान से इस कोष्चिन का अंसर दे सकते हैं? दोस्तों हम क्यबड कोथन वान से इस कोष्चिन का अंसर नहीं दे सकते हैं क्यूंकि कोथन वान में राहूल का बहुन नेहा के बारे में बोला जा रहा है लेकिन प्रस्णा में दोस्तो राहुल मॉल्लिका का बीज में संब्ध क्या है पुछा जरुआ है कथन वान में दोस्तो राहुल का बारे में तो दिया हुआ है लेकिन मॉल्लिका बारे में नहीं दिया हुआ है तो कथन 1 से इस question का answer हों नहीं दे सकते हैं अब हम क्या करते हैं दोस्तों अब हम कथन 2 पर चलते हैं धोस्तों कथन 1 को भूल जाए कथन 1 को थोड़ी देर के लिए आप भूल जाए कथन 2 पर आजाए दोस्तों कथन 2 में दिया हुआ है नेहा के मत्ता का नाम मॉल्ली का है कथन टू में दिया हुआ है क्या कथन टू से इस कोस्चिन का अंसर दे सकते हैं दोस्तों कथन टू से इस कोस्चिन का अंसर हम नहीं दे सकते हैं क्योंकि कथन टू में नेहा मॉल्ली का बारे में दिया हुआ है लेकिन राहुल का बारे में कफन टू में नहीं दिया हुआ है तो क्यवड़ कफन टू से इस कुश्चिन का अंसर हम नहीं दे सकते हैं अब हम क्या करेंगे? अब हम दोस्तो sentenced 1 and Linda 2 इस दोनों को दोस्तो आडं मतलब कमबाइन इस दोनों को मिल्ला के देखते हैं इस दोनों को आर करके देखते हैं देखे कथन वान में दिया हुआ था राहूल का बहुन नहा है दोस्तों ये दोस्तों नहा ठीक राहूल का बहुन दोस्तों नहा कथन 2 में दिया हुआ है नहा का मत्ता का ना मल्ली का है दोस्तों ये आगया मल्ली का अगर नहा का मत्ता का ना मल्ली का है तो फिर राहूल का मत्ता भी मल्ली का हो जाएगा क्यूंकि राहुन का बहुन नहा है, कथन 1 में दिया हुआ था, तो अगर हम कथन 1 और कथन 2 इस दोनों को आड़ करके देखेंगे, तो इसका अंसर हम दे सकते हैं, तो इस question का right answer हो जाएगा, दोनों कथन पाड़ान करते हैं, दोस्तों दोनों कथन 1 और 2 इस दोनों पाड़ान करते हैं, दोस्तों इस question को टिस्चेस ने पुछा था,